हेलो एवरीवन, तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं airport authority of India की ओर से दोस्तों junior executive air traffic control की पोस्टें यहाँ पर निकाली गई हैं दोस्तों। और ये जो पोस्टें हैं ये यहाँ पर airport authority of India के अंदर ही निकाली गई हैं। यहाँ पर आप एडवर्टाइजमेंट नंबर भी देख सकते हैं। और दोस्तों अगर आप यहाँ पर जूनियर एग्जीक्यूटिव की पोस्ट के लिए, यानी ये जो junior executive air traffic control की जो पोस्ट है, इसके लिए अगर आप इंटरेस्टेड हैं अप्लाई करने के लिए, तो आपको यहाँ पर जो airport authority of India की ऑफिशियल जो वेबसाइट है दोस्तों, यहाँ पर आप देख भी सकते हैं W W W dot A A I dot A E R O, इसी वाली वेबसाइट पर आपको जाना होगा और ऑनलाइन मोड से एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट करना होगा। दोस्तों टोटल नंबर ऑफ पोस्टों की अगर हम बात करें तो देख सकते हो junior executive air traffic control की टोटल 496 पोस्टें यहाँ पर निकाली गई हैं, जिनको यहाँ पर फर्दर जो है कैटेगरी वाइज बांटा है। जैसे कि दोस्तों अनरिजर्व के लिए 199 टोटल वैकेंसीज रखी गई हैं, ईडब्ल्यूएस वालों के लिए 49 रखी गई हैं, ओबीसी एनसीएल वालों के लिए 140 टोटल वैकेंसीज रखी गई हैं, एससी के लिए 75 और एसटी वालों के लिए 33 वैकेंसी रखी गई है। तो इस तरीके से ये जो 496 पोस्टें हैं इनको डिवाइड किया गया है। दोस्तों junior executive air traffic control की पोस्ट के लिए आपकी जो क्वालिफिकेशन है ये full time regular bachelor degree आपने की होनी चाहिए तीन साल की साइंस के अंदर विद फिजिक्स एंड मैथमेटिक्स के साथ में, ठीक है। या फिर इन्होंने बताया है दोस्तों कि फुल टाइम का आपने मतलब फुल टाइम आपने बैचलर डिग्री की होनी चाहिए इंजीनियरिंग में किसी भी डिसिप्लिन में, और फिजिक्स और मैथमेटिक्स जो हैं वो एक आ, मतलब आपके सब्जेक्ट होने चाहिए किसी भी एक सेमेस्टर के अंदर, ठीक है, वो तो होते ही हैं दोस्तों, तो वो आपके होने चाहिए। और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर जो इंग्लिश है टेन प्लस टू लेवल की जो आपकी इंग्लिश है वो आपको लिखनी भी आनी चाहिए और बोलनी भी आनी चाहिए दोस्तों, ठीक है। और थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करें तो यहाँ पर आप देख लीजिए एज लिमिट क्या रखी गई है जूनियर एग्जीक्यूटिव की पोस्ट के लिए। जो एज है वो मैक्सिमम आपकी 27 साल तक होनी चाहिए और ये जो 27 साल ये जो एज है दोस्तों ये 30 नवंबर 2023 तक काउंट की जाएगी, यानी गिनती होगी यहाँ पर 30 नवंबर 2023 तक आपकी एज की। इसके अलावा अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, जैसे एस सी एस टी हो गया, ओबीसी हो गया, है ना, अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको यहाँ पर एज में फर्दर जो है वो रिलैक्सेशन मिल जाता है, यानी आपको एज में छूट भी मिल जाती है।
थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हैं, यहाँ पर आप देख लीजिए ऑनलाइन जो एप्लीकेशन फॉर्म है दोस्तों वो फिलअप किए जाएंगे 1 नवंबर 2023 से और लास्ट डेट रहेगी 30 नवंबर 2023 तक, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर जूनियर एग्जीक्यूटिव की पोस्ट के लिए आपका ऑनलाइन एग्जाम लिया जाएगा, तो इसके लिए जो डेट है ये अलग से अपनी वेबसाइट के थ्रू आपको बताएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं will be announced on airport authority of India की वेबसाइट पर ये अलग से आपको अनाउंस कर देंगे। तो इसलिए आप यहाँ पर airport authority of India की वेबसाइट पर दोस्तों चेक करते रहिएगा किसी भी फर्दर अपडेट के लिए। दोस्तों जूनियर एग्जीक्यूटिव की पोस्ट के लिए अगर आप सेलेक्ट होते हैं तो चालीस हजार रुपये से आपकी जो सैलरी है वो दोस्तों स्टार्ट हो जाएगी और एक लाख चालीस हजार तक आपकी जो सैलरी है दोस्तों वो जा सकती है, ठीक है। तो अच्छी खासी सैलरी आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है। और सैलरी के अलावा यहाँ पर एडिशन में भी आपको कई सारे बेनिफिट्स जो हैं वो मिल जाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं डियरनेस अलाउंस आपको मिलता है, पर्क्स लिखा है यहाँ पर दोस्तों, एच आर ए वगैरह। तो ये सारे दो, दोस्तों आपको अलग से बेनिफिट्स आपको सैलरी के ऊपर ये अलग से बेनिफिट्स आपको मिलते हैं। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हैं, यहाँ पर आप देख लीजिए दोस्तों ओनली इंडियन नेशनल्स जो हैं वो अप्लाई कर सकते हैं इन पोस्टों के लिए। इसके अलावा दोस्तों सिलेक्शन प्रोसीजर किस तरीके से रहेगा, किस तरीके से इन पोस्टों के लिए आपको सेलेक्ट किया जाएगा, तो कंप्यूटर बेस्ड है आपका, आपको टेस्ट लिया जाएगा आपका। इसमें दोस्तों ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ऑब्जेक्टिव टाइप में क्या होता है, चार ऑप्शन आपके रहते हैं, चार में से जो भी आपको राइट लगता है वो आपको एक जो है वो चूज करना होता है, ठीक है, ये आपको चूज करना होता है। और मजे की बात दोस्तों यहाँ पर ये है कि मान लीजिए कि आपने किसी क्वेश्चन का दोस्तों रॉन्ग आंसर दे दिया, गलत आंसर दे दिया, तो यहाँ पर आपके जो मार्क्स हैं वो दोस्तों नहीं काटे जाएंगे। यहाँ यानी कि दोस्तों यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग जो है वो नहीं रखी गई है। आप यहाँ पर देख भी सकते हैं, there will not be any negative marking for wrong answer attempted by the candidate. यानी कि अगर आप यहाँ पर रॉन्ग आंसर को भी अटेम्प्ट करते हैं तो आपके यहाँ पर मार्क्स जो हैं वो नहीं काटे जाएंगे। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हैं, कुछ और इंपॉर्टेंट देख लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए फिर से लिखा गया है किस तरीके से आपको अप्लाई करना होगा। तो जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बताया दोस्तों, आपको ऑनलाइन मोड से ही अप्लाई करना है, इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको जाना होगा। इसके अलावा अगर हम फीस की बात करें दोस्तों तो देख सकते हो यहाँ पर फीस जो है वो एक हजार रुपये आपको एप्लीकेशन फीस जो है वो पे करनी होगी।
और ये ऑनलाइन मोड से ही आपको पे करनी है दोस्तों। यहाँ पर आप देख सकते हैं online mode only, only online mode है जिससे आप ये फीस जो है ये पे कर सकते हैं। और आगे लिखा गया है दोस्तों कि जो S C, S T, P W D candidates हैं या फिर जिन्होंने भी एक साल की अप्रेंटिस जो है AAI से कंप्लीट की है या फिर फीमेल कैंडिडेट अगर आप हैं तो यहाँ पर आपको किसी भी तरह की जो फीस है वो पे नहीं करनी है। ठीक है, यानी कि आपको फीस यहाँ पर टोटली दोस्तों माफ़ है, आपको किसी भी तरह की जो फीस है वो पे नहीं करनी है। और अदर्स के लिए, बाकियों के लिए कितनी फीस है, एक हज़ार रुपया। ठीक है, तो मैं होप करता हूं दोस्तों कि आपको सारी चीजें जो हैं वो क्लियर हो चुकी होंगी। So thank you very much.